राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह बड़ों को चरण स्पर्श, छोटों को प्यार और बराबर वालों को नमस्कार करती हूँ। आज हम सावन मास के महात्म्य का बीसवां अध्याय सुनेंगे। इस अध्याय में हम सावन मास के त्रयोदशी और चतुर्दशी पूजन की विधि, महिमा और इसके फल के वर्णन को सुनेंगे। साथ ही इस अध्याय में हम सावन मास के स्नान की कहानी सुनेंगे और अंत में देवों के देव महादेव जी की आरती को सुनेंगे। आइए अब हम सावन मास का बीसवां अध्याय सुनते हैं। सावन मास की त्रयोदशी व चतुर्दशी तिथि के दिन भगवान भोलेनाथ का रुद्रा अभिषेक करने का अक्षय फल मिलता है। शास्त्रों में वर्णित है कि अगर त्रयोदशी व चतुर्दशी तिथि की संधि हो, यानी त्रयोदशी तिथि खत्म हो रही हो और चतुर्दशी तिथि शुरू हो रही हो और उस समय भगवान का पंचामृत से अभिषेक और पूजन किया जाए तो इसका कोटि गुना फल मिलता है। शास्त्रों में वर्णित है कि इस दिन चार प्रहर की पूजा करने का अक्षय फल मिलता है। दिन के चारों प्रहर भगवान भोलेनाथ की पूजा करनी चाहिए। इस दिन किया गया व्रत पूरे सावन मास का फल प्रदान कर देता है। देवों के देव महादेव जी इच्छित फल प्रदान कर देते हैं। चतुर्दशी के दिन व्रत, पूजा और दान के साथ रात्रि जागरण करने का भी अक्षय फल मिलता है। सावन मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी व चतुर्दशी व्रत की तुलना अन्य किसी भी व्रत से नहीं की जा सकती। जिस प्रकार एक राजा की रक्षा उसके अंग रक्षा करते हैं, उसी तरह सावन मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी को व्रत में भगवान महादेव व्रती की रक्षा करते हैं। इस व्रत को करने वाले का यश कीर्ति दसों दिशाओं में फैलती है। इस व्रत को करने वाले के पुण्य का वर्णन तो ब्रह्मा, इंद्र आदि देवता भी अपने मुख से कहने में असमर्थ है। यह व्रत सभी पापों को नष्ट करने वाला, पुत्र पौत्र धन धान्य को देने वाला, अखंड सौभाग्य को बढ़ाने वाला होता है। सावन मास की शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी के दिन भगवान शंकर की पूजा व्रत करने वाले समस्त ऐश्वर्य को प्राप्त कर दीर्घायु, संतान सुख और धन से युक्त हो संसार के समस्त भोगों को भोग कर मरने के बाद सदगति को प्राप्त होते हैं। इस दिन भगवान महादेव की पूजा, व्रत और दान करने से मनुष्य के कई जन्मों के पाप धुल जाते हैं, उसका सर्वत्र कल्याण होता है। चतुर्दशी की चंद्र कला का अमृत भगवान महादेव स्वयं पीते हैं। चतुर्दशी के दिन तेल का दान नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से लक्ष्मी जी घर से चली जाती है। चतुर्दशी के दिन शाकाहारी भोजन करना चाहिए। अभिषेक में कच्चा दूध, दही, शहद और गाय का घी लेना चाहिए। मिश्री युक्त पंचामृत गन्ने के रस से अभिषेक करने का कोटि गुना फल प्राप्त होता है।
भगवान महादेव सनत कुमार से बोले कि हे सनत कुमार, अब मैं तुम्हें त्रयोदशी के दिन किए जाने वाले कृत्यों को कहता हूँ, तुम ध्यान से चित्त लगाकर मन से सुनो। श्रावण शुक्ल त्रयोदशी को कामदेव का पूजन किया जाता है। अशोक, मालती, पदम, देवप्रिय, कोसुम्भ, बकुल तथा अन्य गंध सुगंधित मादक पुष्पों से लाल रंग के चावल, पीला सुगंधित चंदन, पौष्टिक व वीर्यवर्धक पदार्थों से नैवेद्य भेंट करने चाहिए। पान, सुपारी, कत्था, चूना, जावित्री, जायफल, लवंग, इलायची, गोलागिरी के छोटे छोटे टुकड़े, केसर, कपूर, सोने चांदी के वर्क लगे मगध देश के उत्तम श्वेत वर्ण के अधिक दिनों के पके हुए पुराने सुंदर रस युक्त पान कामदेव को समर्पित करना चाहिए। सुगंधित बत्तियों से कामदेव की आरती करनी चाहिए तथा कामदेव के विविध नाम लेकर सबसे सुंदर प्रद्युम्न नामक कृष्ण भगवान के पुत्र मीन केतन, कंदर्प, अनंग, मनमथ, मार, कामात्म संभूत, जश केतु तथा मनोभव आदि इनसे स्तुति करनी चाहिए। जिनके वक्ष में रति अर्थात कामदेव की स्त्री, जिनके पुष्ट कठोर व उभरे हुए स्तनों पर कस्तूरी की बनी हुई बैल के चिन्ह आलिंगन करने से सुशोभित हैं। पुष्प धनवन, हे कुसुमेश, हे रतिपते, हे मकरध्वज, हे पंचेक्षी, हे मदन, हे स्तर, हे सुंदर, देवताओं के लिए भस्मभूत, हे परोपकारी, आपके द्वारा विजय कार्य में बसंत ऋतु की थोड़ी सी सहायता केवल निमित्त मात्र है। आपके मनोरंजन के लिए इंद्र हर समय तैयार रहते हैं, क्योंकि वे तपस्वियों द्वारा अपने स्थान से पतित होने के भय से शंकित रहते हैं। आपके अतिरिक्त ऐसा कौन है जो दृढ़ चित्त होकर भगवान शिव के साथ युद्ध कर सके? आपके अतिरिक्त ब्रह्मानंद के समान कौन सा ऐसा आनंद दाता है? महामोह की सेना में आप जैसा अन्य कौन ऐसा पराक्रमी है? आप अनिरुद्ध के अधिपति, कृष्ण के पुत्र, देवों के स्वामी, आप मलयाचल, चंदन, अगर इत्यादि से सुगंधित हैं। संसार की विजय में दक्षिण दिशा की वायु आपकी सहायता करती है। शरद ऋतु के चंद्रमा के समान श्रेष्ठ हैं। हे जगत के उत्पत्ति कर्ता, आपका अस्त्र पूर्णतः सफल है। अत्यंत दूर तक मर्म स्तर छेदने वाला, करुणा व प्रतिकार से रहित है। आप अधिक कठोर होते हुए भी अति कोमल हैं। अपने तुल्य पदार्थ के दर्शन मात्र से सिद्ध करने वाले साधक, हे प्रभु, जगत के जय में प्रमुख सहायक, आपने सभी देवताओं को उपहास का पात्र बना दिया है। आपके कारण ब्रह्मा अपनी कन्या में मोहित, विष्णु वृंदा में कामासक्त तथा शिवजी पर स्त्री का कलंक लगने से पतित हो गए। राजा इंद्र गौतम ऋषि की स्त्री अहिल्या के साथ विषय भोग में संलग्न होकर पर्याप्त समय तक अपने दुष्कर्म का फल भोगते रहे।
चंद्रमा ने अपने गुरु बृहस्पति की स्त्री का हरण करके दुष्कर्म किया तथा विश्वामित्र का अनेक बार तप भ्रष्ट आपने ही किया। अधिक कहने से क्या लाभ? इस संसार में कोई जितेंद्रिय संयमी ब्राह्मण विरला ही होगा जिसे आपने अपने अधीन नहीं किया हो। हे भगवान, आप इस पूजा से प्रसन्न होइए। श्रावण शुक्ल त्रयोदशी को कामदेव की पूजा करने से प्रेम मार्गगामी मनुष्य को आप बल प्रदान करते हैं तथा श्रेय मार्ग पर चलने वाले मनुष्य के कामजन्य विकार हर लिया करते हैं। कामदेव, श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी का पूजन करने से कामना वाले मनुष्य के लिए रमणीय सुडोल स्तन वाली, शरद चंद्र के समान मुख वाली, कमल के समान नेत्र वाली, बड़े तथा अत्यंत नीले रंग के घुंघराले चिकने केशों वाली, सुंदर तोते के समान नाक वाली, केले के पेड़ के तने के समान जांग वाली, गुप्त गुल्फ वाली, हथनी के समान मतवाली जाल वाली, पीपल के पत्ते के समान योनि वाली, विपुल पीठ वाली, शंख के समान ग्रीवा गर्दन वाली, चौड़ी जंघाओं से शोभित, बिंब फल के समान लाल होठ वाली, सिंह के समान पतली कमर वाली, अनेक प्रकार के आभूषणों से सुशोभित तथा मन को रमण करने वाली स्त्री देता है। इस मास की त्रयोदशी को पूजन करने से कामदेव की कृपा से दीर्घायु, गुणवान तथा सुखदायक पुत्र पैदा होता है। यह मैंने तुम्हें त्रयोदशी के विषय में बतलाया। अब चतुर्दशी को संपन्न किए जाने वाले कार्यों को कहता हूँ। हे सनत कुमार, अष्टमी के दिन जो देवी का पवित्रारोपण श्रेष्ठ कर्म बताया गया है, यदि वह न किया जाए तो चतुर्दशी को भी पवित्रारोपण किया जा सकता है। चतुर्दशी को श्रद्धा भक्ति पूर्वक भगवान शंकर का पवित्रारोपण करना चाहिए। जिस प्रकार से भगवान विष्णु की प्रसन्नता के लिए पवित्रा बताया गया था, वैसे ही श्रद्धा भक्ति पूर्वक पवित्रा बनानी चाहिए। इसमें केवल प्रार्थना तथा नाम का ही अंतर है, उसे भली भांति समझ लेना चाहिए। इसके अतिरिक्त जो विशेष बातें हैं वह मैं तुमसे कहता हूँ, तुम ध्यान से सुनो। ग्यारह, अड़तालीस या पचास तार की गांठों वाली समान मध्य भाग वाली पवित्रा बनानी चाहिए। पवित्रा बारह अंगुल या आठ अंगुल नाप की हो अथवा चार अंगुल विस्तार मानकर बनानी चाहिए। इसे भगवान शिव जी को प्रसन्न करने के लिए अर्पण करनी चाहिए। शेष सब विधान पहले की बात ही है। इसका फल भी वैसा ही है जैसे पहले कहा गया है। इस प्रकार जो श्रद्धा भक्ति भाव से पवित्रारोपण करता है उसे अंत समय में कैलाश धाम की प्राप्ति होती है। हे सनत कुमार, यह मैंने तुमको पूजन की विधि बताई। इसके अतिरिक्त अब और तुम क्या सुनना चाहते हो वह बताओ, मैं वह भी तुम्हें सुनाऊंगा। आइए अब हम सावन में सुनी जाने वाली एक पौराणिक पवित्र कहानी सुनते हैं।
एक बार की बात है, माता पार्वती व शंकर भगवान मृत्युलोक में भ्रमण कर रहे थे। माता पार्वती जी ने देखा कि पृथ्वी पर बहुत से लोग महादेव जी की पूजा पाठ कर रहे थे। सावन का महीना चल रहा था। मंदिरों में, देवालयों में हर हर महादेव की गूंज उठ रही थी। आरती यज्ञ हो रहे थे। मंत्रों से वातावरण गुंजायमान हो रहा था। तब माता पार्वती जी ने महादेव जी से कहा कि हे देव, पृथ्वी पर लोग आपकी कितनी पूजा पाठ करते हैं, आप उन सभी की इच्छाएं पूरी करिए। तब महादेव जी ने कहा कि हे प्रिय, ये लोग दिखावा करते हैं, असली भक्त तो केवल एक आदि हैं। परंतु माता पार्वती जी नहीं मानी। तब भगवान महादेव और माता पार्वती जी ने उन सब की परीक्षा लेनी चाहिए। तब भगवान शंकर ने एक कोढ़ी का वेश बनाया और माता पार्वती जी ने सोलह साल की सुंदर विवाहित स्त्री का पति पत्नी का वेश धरा। तब भगवान महादेव और माता पार्वती जी पृथ्वी पर पहुंच गए। तब भगवान ने माता पार्वती जी से कहा कि हे देवी, तुम्हारी नजर में मेरा सबसे बड़ा भक्त कौन है? सबसे पहले तुम मुझे उसके घर लेकर के चलो। तब माता पार्वती जी महादेव जी से बोली कि हे देव, पृथ्वी पर एक ग्वाला आपका सबसे बड़ा भक्त है। वह रोज आपके शिवलिंग पर गाय का दूध, दही, घी से अभिषेक करता है। तब वे ग्वाले के घर पहुंचे। ग्वाले ने जब एक कोढ़ी और सुंदर महिला को अपने घर के दरवाजे पर देखा तो वह पूछने लगा कि तुम कौन हो और यहाँ क्यों आए हो? माता पार्वती जी ने कहा कि अरे भाई, हम दूसरे गांव से आए हैं, हमारे घर वालों ने हमें निकाल दिया है। ये मेरे पति हैं जो कोढ़ से पीड़ित हैं, हमें आसरा चाहिए। क्या हमें आपके घर में आसरा मिल जाएगा? मैं आपके घर का सारा काम कर दूंगी, आप बदले में हमें दो समय का भोजन दे देना। हम आपके घर के कोने में पड़े रहेंगे। यह सुनते ही ग्वाला तिलमिला उठा और वह क्रोधित होते हुए बोला कि अरे जाओ यहाँ से, मेरा घर कोई धर्मशाला नहीं, और देखो तुम्हारे पति के शरीर पर तो मक्खियां भिनभिना रही है। माता पार्वती जी ने ग्वाले से बहुत विनती करी और बोली कि अरे भाई, तुम तो भगवान शंकर के इतने बड़े भक्त हो, हमारे ऊपर थोड़ी सी दया तो करो। लेकिन ग्वाले ने धक्के मारकर उन्हें अपने घर से निकाल दिया। उसके बाद भगवान शंकर और माता पार्वती जी आगे चल दिए। भगवान शंकर ने माता पार्वती से कहा कि हे गोरा, अब तुम मुझे अपने दूसरे भक्त के पास लेकर के चलो। तब माता पार्वती जी भगवान शंकर से बोली कि हे देव, अब आप आपके दूसरे भक्त के घर चलिए, मुझे पूरा यकीन है कि वह जरूर हमारी मदद करेगा। यह एक बनिया है, यह रोज शिव मंदिर में घंटों बैठकर आपकी पूजा पाठ, यज्ञ, हवन और दान पुण्य करता है। जब माता पार्वती जी भगवान शंकर को लेकर उस बनिए के घर पहुंचे तो उसने भी वही किया जो ग्वाले ने किया था। अब माता पार्वती जी शंकर भगवान को लेकर एक अमीर सुनार के घर गई। वह सुनार भी भगवान महादेव का सोने चांदी के आभूषणों से अभिषेक करता था, लेकिन जैसे ही उसने भी एक कोढ़ी को देखा जिसके शरीर से खून रिस रहा था, मक्खियां भिनभिना रही थी, तो उसने भी अपने नौकरों से कहकर उन्हें घर से निकलवा दिया। अब माता पार्वती जी हताश हो गई और बोली कि हे देव, ये लोग आपकी इतनी पूजा पाठ, यज्ञ, हवन और दान पुण्य करते हैं, फिर ये इतने कठोर और निर्दयी हृदय के क्यों हैं? ये क्यों किसी निर्बल औरत और गरीब कोढ़ी की मदद नहीं करते? तब महादेव जी ने कहा कि हे प्रिय, ये सब केवल दिखावा करते हैं, सच्चे भक्त तो बिरले ही होते हैं। अब बताओ प्रिय, तुम मुझे कौन से भक्त के पास लेकर चलोगी? तब माता पार्वती जी ने कहा कि अब मुझे कहीं नहीं जाना, ये लोग अगर ऐसे हैं तो सभी ऐसे ही निकलेंगे। तब भगवान शंकर ने कहा कि नहीं प्रिय, सभी उंगलियां एक जैसी नहीं होती, कहीं तो पुण्य हो रहा है तभी ये दुनिया टिकी हुई है। अगर सभी पापी होते तो दुनिया कब की खत्म हो जाती। चलो प्रिय, मैं तुम्हें मेरे सच्चे भक्त से मिलाता हूँ। तब भगवान शंकर माता पार्वती जी को लेकर उसी गांव के एक कुम्हार के घर गए। वह कुम्हार बहुत गरीब था, मात्र एक टूटी फूटी झोपड़ी थी और उसके आंगन में एक खाट पड़ी थी। वहीं पर चाक पर वे मिट्टी के बर्तन बनाते थे। उसे देखकर माता पार्वती जी महादेव जी से बोली कि हे महाराज, मैं आपको इतने पैसे वाले अमीर लोगों के घर लेकर के गई, जब उन्होंने हमें घर से धक्के मार कर निकाल दिया तो ये हमारी क्या मदद करेंगे। फिर मैंने तो इन्हें कभी भी आपकी पूजा पाठ करते हुए भी नहीं देखा, ये कैसे आपके सच्चे भक्त हो सकते हैं। तब भगवान मंद मंद मुस्कुराने लगे और बोले कि हे देवी, तुम मेरे साथ चलो तो सही। तब भगवान महादेव उसी कोढ़ी वेश में कुम्हार के घर गए। उन्हें देखते ही दोनों कुम्हार दंपति बड़े खुश हुए। आदर के साथ उन्होंने उन्हें अपनी झोपड़ी में बिठाया, छाछ राबड़ी खाने के लिए दी। कुम्हार ने भगवान शंकर के कोढ़ को ठंडे पानी से धोया और दवाई लगाई। उधर कुम्हारन भी पार्वती जी को तसल्ली देते हुए बोली कि बेटी चिंता मत करो, तुम्हारा पति जल्दी ठीक हो जाएगा, तुम जब तक चाहो यहाँ रह सकती हो। बेटी, हम दोनों तुम्हारे पति का बहुत ध्यान रखेंगे। माता पार्वती और महादेव जी ने आंखों ही आंखों में इशारा किया कि देखो, मेरा यह है असली भक्त। माता पार्वती जी ने भी आंखों में ही इशारा करके कहा कि आप सच कह रहे थे। उधर एक ही रात्रि में ग्वाले की गाय भैंसों ने दूध देना बंद कर दिया, उससे बहुत नुकसान हुआ। बनिया व सुनार का कारोबार भी ठप हो गया, उन्हें भी बहुत नुकसान उठाना पड़ा।
इधर कुमार एक ही रात्रि में मालामाल हो गया। सुबह जब कुमार सोकर उठा तो झोपड़ी में कोई नहीं मिला। वहां उन्हें सच्चे हीरे मोती जड़ी एक चुनरी की साड़ी मिली और एक कमंडल पड़ा मिला। दोनों समझ गए कि वह कोई और नहीं स्वयं महादेव और पार्वती जी थे। उस कमंडल में जिस चीज की इच्छा से वह कुमार कुमारन हाथ डालते, उन्हें वही चीज उस कमंडल में से मिलने लगी। कुछ ही दिनों में वे बहुत अमीर हो गए और पुत्र पौत्र धन वैभव से युक्त हो गए और इस जीवन के समस्त सुखों को भोग कर वे शिवलोक को प्राप्त हुए।
महात्मा मांडव्य के शाप से साक्षात धर्मराज जी भी शापित हुए थे। यह कथा इस प्रकार है। एक बार राजपुरुषों द्वारा पीछा किए जाने पर बहुत से चोर चोरी का माल महर्षि मांडव्य जी के आश्रम में रखकर स्वयं कहीं छिप गए। मुनि उस समय तपस्या में लीन थे, उन्हें तो इस बात की जानकारी भी नहीं थी। जब राजपुरुष चोर का पीछा करते करते मांडव्य ऋषि के आश्रम में पहुंचे तो उन्होंने उनसे पूछा कि क्या आपने चोर को देखा? वे राजमहल से चोरी का सामान करके इधर ही भाग कर आए थे। तो मांडव्य ऋषि ने कुछ नहीं कहा। जब राजपुरुषों ने मांडव्य ऋषि के आश्रम की तलाशी ली तो वहां चोर भी मिल गया और चोरी का सामान भी मिल गया। तब राजपुरुषों को मांडव्य ऋषि पर संदेह हो गया। उन्होंने चोरी के साथ ऋषि को भी पकड़ लिया और ले जाकर राजा के सामने प्रस्तुत कर दिया। राजा ने सभी को सूली पर चढ़ाने का हुक्म दे दिया। अन्य चोर तो फांसी लगते ही मृत्यु को प्राप्त हो गए, लेकिन मांडव्य ऋषि शूली के अग्रभाग पर बैठकर ही तपस्या करते रहे। बहुत दिनों तक भी वे मृत्यु को प्राप्त नहीं हुए। तब राज कर्मचारियों ने जाकर राजा से पूरी बात कही। राजा उसी समय दौड़ कर आए और मुनि को सूली से नीचे उतारा और क्षमा याचना करने लगे। शूल की किंचित अणी शरीर में प्रविष्ट हो गई थी, जो निकलने का प्रयत्न करने पर भी नहीं निकल सकी, तो उसे काट दिया गया। शूल की अणी को शरीर में धारण करने से आगे चलकर उनका नाम अणी मांडव्य हुआ। उसके कई वर्षों के बाद मांडव्य ऋषि मृत्यु को प्राप्त हो गए। जब मांडव्य ऋषि धर्मराज जी के पास पहुंचे तो उन्होंने उनसे कहा कि हे धर्मराज जी, मैंने ऐसा कौन सा पाप किया जिसकी मुझे यह सजा मिली। तब धर्मराज जी ने मांडव्य ऋषि से कहा कि आपने बाल्य अवस्था में एक पतंगे के पुच्छ भाग में सींग चुभो दी थी, यह उसी का फल आपको मिला है। तब मांडव्य ऋषि धर्मराज जी से बोले कि हे धर्मराज जी, एक तो बाल्य अवस्था में धर्मशास्त्र का कोई ज्ञान नहीं होता और तुमने मुझे इतने छोटे से अपराध का इतना बड़ा दंड दिया, अतः मैं भी तुम्हें शाप दूंगा। तब धर्मराज जी ऋषि से बोले कि हे ऋषिवर, अगर आप शाप देना चाहते हैं तो जरूर दीजिए, परंतु आप मुझे राजा, दासी पुत्र और चांडाल होने का शाप मत देना।
तब मांडव्य ऋषि क्रोधित होकर बोले कि तुम तीनों ही हो जाओ। उसी शाप के फल स्वरूप धर्मराज जी ने राजा युधिष्ठिर, दासी पुत्र विदुर एवं स्वपच भक्त के रूप में जन्म लेकर मुनि के शाप को सफल किया।
सभी कथा कहानियों और सावन मास के महात्म्य को सुनने के बाद महादेव जी की आरती जरूर बोलनी चाहिए, तभी सावन मास के महात्म्य को सुनने का संपूर्ण फल प्राप्त होता है। आइए अब हम महादेव जी की आरती सुनते हैं। शीश गंग अर्धंग पार्वती सदा विराजत कैलासी, नंदी भंग नृत्य करत है गुण गावत शिव की दासी। शीतल मंद सुगंध पवन भय बैठे हैं शिव अविनाशी, करत गान गंधर्व सप्त सुर राग रागनी सब गासी। अक्ष रक्ष भैरव है डोलत बोलत है बन के वासी, कोयल शब्द सुनावत सुंदर भ्रमर करत है गुंजासी। कल्प वृक्ष अरु पारिजात तह लाग रहे हैं लक्षासी, सूर्यकांत सम पर्वत शोभित चंद्रकांत नवमी मासी। चौ ऋतु नित फलत फुलत है पुष्प चढ़त है वर्षासी, देव मुनि जन की भीड़ पड़त है निगम रहत जो नित गासी। ब्रह्मा विष्णु का ध्यान धरत है कछु शिव हमको फरमासी, रिद्ध सिद्ध के दाता शंकर सदा आनंद के सुख राशि। जिनके सुमिरन सेवा करते टूट जाए यम की फांसी, त्रिशूल धर का ध्यान निरंतर मन लगाए कर जो ध्यासी। दूर करे विपदा शिव तिनकी जन्म सफल शिव पद पासी। कैलाशी काशी के वासी अविनाशी प्रभु सुध लीजो, सेवक जान सदा चरणन को अपनो जान दरस दीजो। तुम तो प्रभु हो सदा सयाने मेरे ओ गुण सब ढकियो, सब अपराध क्षमा कर शंकर किंकर की विनती सुनियो। शीश गंग अर्धंग पार्वती सदा विराजत कैलासी, नंदी भृंग नृत्य करत है गुण गावत शिव की दासी। तुम तो प्रभु हो सदा सयाने मेरे ओ गुण सब ढकियो। कैलाशी काशी के वासी अविनाशी प्रभु सुध लीजो, सेवक जान सदा चरणन को अपनो जान दरस दीजो। तुम तो प्रभु हो सदा सयाने मेरे ओ गुण सब ढकियो, सब अपराध क्षमा कर शंकर किंकर की विनती सुनी हो।
इस तरह आज हमने सावन मास का बीसवां अध्याय सुना। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगा। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे आने वाली कथा कहानियों के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।